तो राहूल गांदी अब राइव अमेटी छोड़कर चले गए हैं तो गप्पू है इस अब टारने वाले काम करने वाले में काम करने आपको लगता है भगोड़े हो गए यहां से भगवड़ी है लोगन की जरूरत नहीं है जरूरत नहीं जरूरत अच्छा अपनी सरकार बढ प्तवा सरकार बढ़ी है बाच्पा सरकार बड़िया गोड़ी काम काम करने हां रखते हैं भागा था चल दिए खडए हिह अजित किशोरी लाच शर्मा सब्साइब मैं ढूइस आपिए कभी जेखी नहीं यहां कोई घर नहीं था यह केवल उनका चेत्र था यहां आते थे आराम से खाते थे डान बगला में सोते थे गाड़ी इस्टार करते थे चले जाते थे कभी गाओं का देखा था सुक्षेन क्या नाम है आपको दिननाथ बांड़े इस बार चुनाव है 2024 में क्या लगता है कौन जिते बाद पर क्यों है क्यों उमीदेशी है उमीदेशी है उमीदेशी है तो राहूल गांदी अब राइव अमेटी छोड़कर चले गए है तो गफू है इस अब टारने वाले सरकार बढ़िया जो काम किया है पंदर साल में राहूल गांदी ने कोई काम करते हैं रखते यहां भाग करते चल दिये तो यहां पर ऐसे क्या डर लगा उनको कि इस वार अमेटी से चुनाव ना लड़के राह पता है ना राजनीती नहीं कर पाएंगे ना है इसलिए भाग अब उनके सचीव लड़ रहे हैं से किसोरिलाल शर्मा उसके बारे में क्या करेंगे उनको कौन है वो होंगे कोई वंग है लेकिन हमारी सरकार बाजबा सरकार इस बार गांदी परिवार के शहजादे चले गए राइबर आदे गए अवेद्दम साहजादा काता हुँ अब अब लुद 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 यह पहर चैनला परक सब्सक्राइब अगले महीने यह नहीं करते हैं यहां तो जाएंगे वह आंगे वहां चुना वह चुका है अब यहां फ्लाट रहे हैं दो जो शीटाइए उनको यहां किषवरिलाद सर्मा कभी देखे नहीं पहली बार नाम सुन अधे लगते उनको देखा तो जाए राई गांधी तो अच्छे लगते तेपू कैसे लगते हैं उनको देखा तो यह मानते हो कि कॉंग्रेस के कुछ जो कारे करता है उन पर भी नाराज गी है इस बार कि राह इसलिए उनके खुदे नाराज आपको क्या नाम है इम्राज इम्राज जी बताइए 2024 मेठी से कौन जीत रहे बीजेपी कॉंगर्स बीजेपी क्यों काम किया है निवाई अच्छा राउन गानी के बारे में क्या कहें चोड़के भागें राइबर राइबर रेली इनका छेतर स को उतार रखा है लगता कुछ उनीद होगा है थोड़ा बहुत है नहीं लेकिन बाहराल जादा नहीं है भईया चलिए धन्यवाद क्या नाम है अपका लाल जी बाबा केंदर में किसको चाहते प्रदान मेंत्री बनना केंदर मेरी तरफ से जो है वही ठीक है क्यों अरे भई कि हर चीज की सुगधा दिया है जिनके पास मकान नहीं था उतको कालो नहीं दिया लेकिन के यह ततल्य है कि गाउं का विकास हुआ बाकी मेरा गाउं खुषाल है और सबसे अक्छी बात तो यह है कि दुन्दा राज खतम हो गया है इसलिए हम लोग बहुत खुष है वो कें इसलिए खाते थे डांग बगला में सोते थे गाड़ी स्टाड करते थे चले जाते थे तबी गाउं का देखा था सुक्षेन कभी देखा था कि सड़के कैसी है हमारे लोगों की रिक्सा पलड जाती थी कितने रिक्सेवाले के पायर में राड पड़ा हुआ है पायर टूट करने के लिए ताने वाले पेट भरता ही नहीं से भाई नहीं काम उए इसलिए जनतारु श्थ भगई और क्या पताएं और क्या कह सकते है इसके अलमा देखिए दो सीटा खाली ती राय परेली और अमिठी जीती थी और दो जानीज में राहूल गांदी जीहां से हारे थे व अब इस बार वाइनर्ब में चुनाव खतम हो चुके हैं जहां पर उनको लग रहा कि जीत की उमीद है उनकी उसके बाद भी दो सीटे खाली थी अमेठी और राय ब्रेली अमेठी चोड़कर राय ब्रेली गए अमेठी में वाफिस क्यों नहीं आए जब 2004 से यहीं से चुनाव लड़ रहे हम नहीं कह सकते कुछ इसलिए कि अमेठी वहां है मैं गवरिगन में हूँ और 10 रुपए की सवारी दिन भर चलाता हूं तो तीन सो कमाता हूं तो सव रुपए की सब जी जाती है सव पचास रुपए का चावल दाल अल्टा लेता हूं किसी तरह चूला गरम होत बहुत दूर है जय सरी राम आपको क्या नाम है इम्राइच जीत रहें बीजेपी कॉंग्रेस क्यों काम किया है नि क्या कहें चोड़ के भागें राइब रहे राइब रहे इनका चेतर साया यहां से लड़ना चाहिए लेकिन वह लड़े नहीं यहां से बहाएं पाएंगे इसके लिए दर है तो फिर यहां पर उन्होंने अपने सचिव को उतार रखा है लगता कुछ उम्रीद होगा थोड़ा बहुत है लेकिन बाहराल जादा नहीं है जलिए धन्यावाद क्या नाम है अपका लाल जी बाबा अंकल जी नमस्कार क्या नाम आपका क्या नाम दिन एक अच्छा इस बार राहुल गंदी को ऐसा क्या डर सताया है चोड़कर वह राय परेली चलेगा था कि अवह जोग्या नहीं को डौर रहा है इसलिए उन्हें चला गया डर लगिया दर लग्या तीन बार सांद्र रहे चुकोंड़ आउरा अटम को मीलेगा नहीं बात जो क देदा ही होगा कि कुछ हो कि अपना सपोर्ट हम बारा बंकी के रहने वाले हैं हमारे यहां तो भाई भाजपा की लेहर हैं तो बिना भाजपा को मेरे को मालूम लेकिन मेरे को मालूम बस जबस इसे क्या यहां अच्छे लग वह मोदी जी का सारा काम अच्छा लगता हमारे योगी भाबा अपनी उपी में बहुत अच्छा काम कर रहे हैं जो जरीजा कुछ पमपड़ी है और गंगा परसाद कुंड़ा करती वह कंपड़ी है इसलिए हम जह मोदी जी का योगी हुआ है!